अगर आप भी चाहते हैं एक प्रीनियम ब्राइंड की कार ओन करना एंड बज़ाट है सिर्फ 50 लाग रुपीज तो इस वीडियो में बने रहना क्योंकि आज हैं बताने जा रहा हूं इंडिया की टॉप 5 प्रीनियम ब्राइंड कार्स अंडर 50 लाग नमबर फर्ष पर आती है BMW के तरफ से X1 यह BMW की entry-level SUV है एंड इस कार में हमें प्राइस बहुत ही अच्छी रेखने मिल जाती है BMW X1 में हमें वन पैट्रोल एंजन मिलता है जो कि है 1.5 लिटर का एंड टू लिटर का में डीजल एंजन मिल जाता है इस SUV में में दो वेरेंट आफर हो जाता है एक है 18D M Sport और एक 18i X-Line नमबर सेकंड पर आती है Mercedes की तरफ से GLA यह भी Mercedes Bench के एक entry-level SUV है जिसमें की हमें 1.4 लिटर का पैट्रोल एंजन मिलता है और 2 लिटर का डीजल एंजन इस car के brand के हिसाब से इसकी pricing बहुत ही बढ़िया दी गई है आप जरूर से consider कर सकते हैं आपका budget अगर 50 lakh है तो अब बात कर लेते हैं कार के variants की इस car में हमें 3 variants offer हो जाते हैं जो की आपकी screen में display हो रही है हमारी list की number 3 पे कार आती है वो है Volvo की XC40 50 lakhs के budget में भी ये car हमें बहुत ही अच्छी pricing offer कर देती है आप जरूर से इस car को भी चेक आउट कर सकते हैं Volvo XC40 में हमें केवाल 2 liters का mild hybrid petrol engine मिल जाता है एंड इसमें केवाल हमें one variant का ही option मिलता है नंबर 4 पे और आडी के तरफ से आने वाली Q3 और आडी की ये SUV भी हमें 44-50 lakhs के बीच में पर जाती है जो की बहुत ही अच्छी price है और जैसे brand के लिए इस car में भी हमें only one engine offer हो जाता है जो की है टू लीटर का petrol engine इस SUV में भी हमें दो variants offer हो जाते है जो की है Audi Q3 premium and Audi Q3 premium plus इस list की नंबर 5 पे आती है Audi की A4 ये basically एक sedan है जो की 40-50 lakhs के बीच में हमें मिल जाती है Audi A4 में भी हमें केवल one engine option मिलता है जो की है टू लीटर का petrol engine इस car में हमें 3 variants offer हो जाते है एक है 40 TFSI premium, 40 TFSI plus और तीसरा है 40 TFSI technology अगर आपको भी ये वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कर दीजगा इस वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर देखाए शेयर कर देखाए अपने दोस्तों के साथ मैं मिलता हूं किसी नए वीडियो किसी नए टॉपिक के साथ अगर आपके पास भी 50 lakhs होंगे तो अगर आपके पास